BABA KA AASHIRWAD(SPM) channel पर आपका स्वागत है। लौंग का बहुत ही महत्व हमारे जीवन में माना जाता है। ज्योतिषी शास्त्र में और कई जगह पर ये कहा जाता है कि अगर आपको अपने घर की नेगेटिविटी ख़त्म करनी है तो आपको दीपक में लौंग डालकर जलाना चाहिए। बहुत सारी पूजा पाठ में लौंग का इस्तेमाल होता है और माँ को तो इतना ज़्यादा प्रिय है। माँ दुर्गा को लौंग का जोड़ा अर्पित करने से आपका कोई भी मनो मन की इच्छा है वो बहुत जल्दी पूरी होती है। और बहुत सारे ऐसे उपाय हैं जो स्पेशल लौंग के द्वारा ही किए जाते हैं। और बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो हनुमान जी की पूजा करते हैं। हनुमान जी के बहुत सारे ऐसे पाठ हैं जो अलग-अलग श्रेणी में जिनको हम रखते हैं। जैसे हमारे घर में हमें लगता है कि बुरी नज़र लग गई है तो हम अपने दीपक में दो लौंग, चार, छः, आठ, ग्यारह, जितनी भी हमारी इच्छा करती है उसके हिसाब से दीपक में डालकर हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं। अगर हमें लगता है कि हमारे घर में कोई बुरी आत्मा ने प्रवेश कर लिया है तो हम दीपक में लौंग डालकर चमेली का दीपक जला सकते हैं, देसी घी का जला सकते हैं या आप सरसों का भी जला सकते हैं। और जलाकर आप बजरंग बाण का पाठ शुरू करें, जिससे आपके घर में जो भी नेगेटिविटी आई है वो दूर होनी शुरू हो जाती है। कई बार बहुत सारे व्यक्तियों को हमने देखा है कि उन पर असमय अकाल मृत्यु आ जाती है, उनको दुर्घटनाएँ बहुत होती हैं या उन पर ऐसी मारण क्रियाएँ शुरू हो जाती हैं जिनकी वजह से उनको रोज़ चोट लगती है। कभी उनका छोटा एक्सीडेंट हो रहा है, कभी बड़ा एक्सीडेंट हो रहा है। बहुत सारे व्यक्ति कहते हैं कि जी हमारे एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो उन्हें क्या करना चाहिए, कम से कम सात लौंग दीपक में डालकर चमेली के में मंगल या शनि को रात के नौ बजे के बाद आपने निरंतर जितने भी आप पाठ कर सकते हैं, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक, एक सौ आठ, आप जितनी आपकी क्षमता है वो पाठ कीजिए। और ये प्रयोग कम से कम पाँच मंगल या पाँच शनिवार करें और बंदरों को जिमाना शुरू करें। आप देखोगे कि बहुत ही जल्दी आपकी समस्या दूर हो जाएगी।
कि आपके जो एक्सीडेंट थे वो बिल्कुल बंद हो जाएंगे। बहुत सारे व्यक्ति ये कहते हैं कि हमारा जो शरीर है वो हमें संकेत बता देता है कि जी बुरा होने वाला है और हमारा बहुत मन घबरा जाता है। जैसे कि हमारा, जैसे कह देते हैं कि अगर कोई स्त्री है उसका सीधा अंग फड़कना शुरू हो जाता है, सीधी आँख या सीधा अंग किसी वजह से निरंतर दस पंद्रह दिन बेवजह फड़क रहा है और पहले कभी नहीं फड़का है, तो वो डर के डर जाते हैं। तो उस टाइम डरना नहीं है, दीपक में ग्यारह लौंग डालना है और ग्यारह दिन तक लगातार आपको संकट मोचन का पाठ करना है। और उसमें आपने जब ग्यारहवां दिन होगा तो हनुमान चालीसा का हवन करना है और बंदर जी माने हैं और कोई भी मंदिर है उसमें बाबा का जो ड्रेस है या चोला है वो लाकर आपको अर्पित करना है। क्योंकि कोई भी देखो, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पाठ करते हैं पर वो दान दक्षिणा नहीं करते हैं, जिमाते नहीं हैं। आपको यहाँ पर बंदर जिमाने हैं। दान दक्षिणा आप जिसने भाई आपको, एक तो आपके गुरु की दक्षिणा बनती है जिसने आपको ये कार्य करवा रहे हैं, और एक हनुमान जी की आपकी बनती है, तो वो ज़रूर प्रदान करनी चाहिए। क्योंकि बहुत सारे लोग सोचते हैं कि ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा नहीं करोगे तो आपका पूर्ण फल नहीं मिलेगा। ऐसे ही जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं जी शरीर में बहुत दर्द रहता है, बहुत दर्द टूटता रहता है, तो ग्यारह लौंग डालकर डेली ग्यारह लौंग डालने हैं दीपक में और देसी घी का दीपक जलाना है और हनुमान बाहुक का पाठ करना है। और अगर उसमें से कोई भी थोड़ा सा तेल बच जाता है, उस तेल को आपके पूरे शरीर में आपको लगाना है। और इस बात का ध्यान रखना है कि हनुमान जी से बल प्राप्त करने के लिए आपने कामना करनी है और यही मांगना है कि हे मेरे प्रभु, आप मेरी इच्छा पूरी करो, मेरे शरीर के सारे कष्टों को दूर करो। क्योंकि जब भी आप कोई विशेष इच्छा के लिए लौंग का प्रयोग करते हैं तो लौंग आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है। और आपके, क्योंकि जब लौंग जलती है तो उसमें जो खुशबू आती है, कहते हैं वो खुशबू अगर कोई नेगेटिविटी होती है वो सहन नहीं कर पाएगी और वो भागना शुरू कर देगी। और अगर हम ये प्रयोग पाँच या सात या इक्कीस दिन तक लगातार करते हैं तो उस नेगेटिविटी को बार-बार हमारा घर छोड़ना पड़ेगा और एक ऐसा समय आएगा कि वो हमारे घर से बिल्कुल चली जाएगी। इसलिए देखो, कोई भी उपाय है उसमें हम एक दिन में ही उसका फल प्राप्त करना चाहते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हमें उसको निरंतर करना चाहिए। कहते हैं अच्छे स्वास्थ्य के लिए निरंतर अच्छा खाना पड़ता है। ऐसे अच्छे आपके घर में पॉजिटिविटी के लिए अच्छी पूजाएं बार-बार करनी चाहिए और ये हम स्वयं भी कर सकते हैं। और लौंग का तो इतना चमत्कारी प्रयोग है कि इसको जब भी आप कोई भी पूजा में शामिल करेंगे आपके घर से नेगेटिविटी भागती रहेगी।